नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड के BSc nursing admission procedure start हो चुका है। तो आपके HNBUMU bsc nursing के एप्लीकेशन फॉर्म की प्रोसेस वो अभी ऑनगोइंग है। मैंने इसकी सेपरेट वीडियो आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करवा रखी है। इसके लिए कौन अप्लाई कर सकता है, लास्ट डेट क्या है, सीट मैट्रिक्स, सारी डिटेल्स मैं आपको ऑलरेडी वीडियो प्रोवाइड करवा रखा है। तो आप प्लेलिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं, वहाँ से आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके कितने मार्क्स आने पे गवर्नमेंट कॉलेज या प्राइवेट कॉलेज में आपको एडमिशन मिल सकता है, साथ ही आप जो गवर्नमेंट सीट के लिए प्रिपरेशन किस तरीके से करें। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों, Uttarakhand Bsc Nursing से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल पर वीडियो के माध्यम से मिलती रहेगी, चाहे वो आपकी काउंसलिंग प्रोसेस में किस तरीके से आपको पार्टिसिपेट लेना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट रहेगी, सारी डिटेल्स में आपको जानकारी मिलती रहेगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों, आपका कितना स्कोर होना चाहिए जिससे कि आपका एडमिशन है, वो सबसे पहले हम बात करेंगे गवर्नमेंट कॉलेज की और प्राइवेट कॉलेज में, दोनों के लिए कितना स्कोर होना आपके लिए ज़रूरी है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो यहाँ पे लास्ट ईयर Bsc Nursing की अगर आप मेरिट लिस्ट या कट ऑफ की बात करें, यहाँ पे 2021 आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो लास्ट ईयर Bsc Nursing में जो फर्स्ट रैंक आई थी उनके मार्क्स थे 83, जो फर्स्ट रैंक आई थी, और फिर बाद में आप देख सकते हैं 78, 77, 77, इस तरीके से ये लास्ट ईयर के जो मार्क्स हैं वो दे रखे हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कैटेगरी भी इनकी दे रखी है। तो यहाँ पे E W S general category से हैं और ई डब्ल्यू एस में भी दोस्तों कौन सी सब कैटेगरी है वो सारी डिटेल्स में यहाँ पे दे रखी है। और उनकी रैंक यहाँ पे दोस्तों दे रखी है कि फर्स्ट रैंक के कितने मार्क्स हैं, इस तरीके से यहाँ पे ये रैंक यहाँ पे दे रखी है। तो लास्ट ईयर की अगर फर्स्ट रैंक की बात करें तो 83 फर्स्ट जो रैंक थी उनका स्कोर आया था और इसी के साथ में डिक्रीज होता गया था कैटेगरी वाइज। तो इस साल आपकी जो सीट है उसके अकॉर्डिंग आपकी कितनी रह सकती है। और यहाँ पे दोस्तों आप अलॉटेड कॉलेज भी देख सकते हैं, जैसे कि जो रैंक सेकंड थी अमीषा बोरा, तो इनको जो कॉलेज अलॉट, इन्होंने एक ही कॉलेज ऑप्ट की थी देहरादून की जो गवर्नमेंट कॉलेज है वो, और इनको वो कॉलेज है वो अलॉट हो चुकी थी। तो इनकी सेकंड रैंक थी, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इनकी सेकंड रैंक थी और ये जनरल कैटेगरी से थी, इनके 78 मार्क्स थे, फीमेल कैंडिडेट थे। तो यहाँ पे ये इनकी अलॉटमेंट लेटर भी इनका जारी कर दिया गया था, इनकी जो कॉलेज अलॉट हुई थी उनके अकॉर्डिंग। लेकिन दोस्तों इस बार जो आपका पेपर पैटर्न है वो भी चेंज हुआ, जैसे PhysiCS/CHEMISTRY/BIOLOGY है, इसके साथ में आपका जो नर्सिंग एप्टीट्यूड इंग्लिश को भी इंक्लूड किया गया है और सभी सब्जेक्ट को आपको जो इक्वल वेटेज दिया गया है 20% 20%, जो 5 सब्जेक्ट रखे गए हैं इनमें, तो आपको इन सभी पे ही अच्छे से फोकस करना होगा। तो ही अगर आप लास्ट ईयर की कट ऑफ की बात करें तो उतना मार्क्स हैं वो आप गेन कर सकते हैं। तो आपको PhysiCS/CHEMISTRY/BIOLOGY के लिए दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको E-BOOKS प्रोवाइड करवा रखी है। आपकी सब्जेक्टिव E-BOOK है और objective E-BOOK है। अगर आप उन दोनों E-BOOKS को अच्छे से फॉलो कर लेते हैं तो दोस्तों मैं आपको श्योरिटी के साथ कहता हूँ कि आपका PhysiCS/CHEMISTRY और BIOLOGY का उनसे बाहर आपका एक भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है। PhysiCS/CHEMISTRY और BIOLOGY के आपको दोनों E-BOOKS को अच्छे से फॉलो करना है, क्योंकि अभी आपके पास में जो वन मंथ का टाइम है ये आपके लिए सफिशियंट है। अगर आप पूरी कंसिस्टेंसी के साथ में अगर स्टडी करते हैं तो आप गवर्नमेंट सीट है वो आसानी से निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आप ऐसे ही टाइम वेस्ट करते रहेंगे सोच विचार करने में कि स्टडी करनी है नहीं करनी, अपना एक शेड्यूल बनाइए। ये वन मंथ है दोस्तों, ये आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इसमें अगर आप एक भी मिनट वेस्ट करते हैं तो ये मान के चलिए कि आप हर एक जो आपसे आगे स्टूडेंट हैं वो उसी टाइम पे प्रिपरेशन कर रहा होगा हर और आप उसी समय में सोच विचार करने में टाइम वेस्ट कर रहे होंगे। तो ये बिल्कुल भी ना सोचें। तो PhysiCS/CHEMISTRY और BIOLOGY के अगर आप वो दोनों E-BOOKS अच्छे से फॉलो कर लेते हैं तो आपका हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन हो जाएगा और आप अपना स्कोर वो अच्छा गेन कर लेंगे। अब बात करें आपके इंग्लिश के लिए, तो दोस्तों इंग्लिश की E-BOOK का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो आप उसको अच्छे से फॉलो करके आप एग्जाम पैटर्न उसको समझ सकते हैं कि आपका जो Basic ENGLISH GRAMMAR है वो किस तरीके की आएगी। क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट को ये डाउट रहता है कि सर हमें जो, अ, कंपटीशन लेवल की इंग्लिश है उसे रीड करना है या कौन सी E-BOOK को या कौन सा स्टडी मटेरियल फॉलो करें। तो दोस्तों मैंने उसमें आपको अच्छे से समझा रखा है कि आप कौन सी जो स्टडी मटेरियल है, कौन सी ग्रामर है उसको आपको स्टडी करना है, तो आप उस बेसिस पे इंग्लिश में अच्छा स्कोर है वो गेन कर सकते हैं। अब बात करें आपके नर्सिंग एप्टीट्यूड की, तो नर्सिंग एप्टीट्यूड में दोस्तों आपको रीजनिंग जो जैसे कि मेंटल एबिलिटी या आपके डिसीजन मेकिंग टाइप के आपके क्वेश्चन आएँगे तो वो आप इजीली इनको सोल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके ये दोनों E-BOOK है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये सब्जेक्टिव E-BOOK है जो THEORY बेस्ड कंप्लीट E-BOOK है, जिसमें तीनों सब्जेक्ट है आपके PhysiCS/CHEMISTRY/BIOLOGY, और ये E-BOOK आपकी objective E-BOOK है। इसमें भी आपके तीनों इलेवंथ और ट्वेल्थ NCERT बेस्ड जो सिलेबस है PhysiCS/CHEMISTRY/BIOLOGY का, वो तीनों सब्जेक्ट इसमें कंपाइल किए गए। तो आप ये दोनों E-BOOK अच्छे से फॉलो कीजिए और इनको अगर आपने अच्छे से फॉलो कर लिया तो आपका PhysiCS/CHEMISTRY और, और BIOLOGY का एक भी क्वेश्चन इन दोनों E-BOOK से बाहर नहीं आने वाला है। तो दोस्तों आप इसको किस तरीके से अवेल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। सपोज that कि आपने सब्जेक्टिव E-BOOK अवेल करनी है तो आपको सब्जेक्टिव E-BOOK पे क्लिक करना है। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा और इस इंटरफेस में आप यहाँ पे देख सकते हैं कंप्लीट आपको नीचे अगर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो पूरा सिलेबस आपको दे रखा है। इसमें कौन आपके इलेवंथ और ट्वेल्थ NCERT के जो सारे चैप्टर हैं इसमें और चैप्टर्स में जो जो यूनिट है सारी उसमें कंपाइल कर रखी है। तो आपको इसके लिए दोस्तों बाय नाउ पे क्लिक करना होगा। जैसे ही बाय नाउ पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से इंटरफेस आएगा। इसमें अपना नाम फिल करना है, अपनी एक्टिव ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपको पेमेंट के लिए पूछा जाएगा, PhonePe, Paytm, debit card, credit card, net banking, जिस भी मोड से आप पेमेंट करना चाहते हैं उस मोड से पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंफर्मेशन के बाद में आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से डाउनलोड नहीं करते हैं तो आपने जो अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे फिल की है, इस ईमेल आईडी पे आपको एक मेल आएगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों सेम इसी प्रोसेस से आप OBJECTIVE E-BOOK और सेम इसी प्रोसेस से जो इंग्लिश की Bsc GRAMMAR है उसको अवेल कर सकते हैं। तो दोस्तों बात करें कि आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो 21-22 सेशन में कितनी रह सकती है, तो जैसा कि आप सभी को पता है दोस्तों, मैंने सीट मैट्रिक्स में ऑलरेडी बता रखा है कि आपकी जो गवर्नमेंट की सीट है वो टोटल आपकी 320 सीट है जो आपकी काउंसलिंग के माध्यम से फिल की जाएगी, और जो प्राइवेट की सीट है उनमें 50% सीटें हैं वो काउंसलिंग से फिल की जाएगी और जो 50% सीटें हैं वो कॉलेज अपने बेसिस पे फिल करेंगे। तो जो 320 सीट है ये आपके साथ जो गवर्नमेंट कॉलेज है उन्हीं के लिए ही है। अब उनमें एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको अच्छा स्कोर करना होगा तो ही आप गवर्नमेंट में एडमिशन ले पाएंगे, अदरवाइज़ आपको प्राइवेट में ही एडमिशन लेना होगा। और प्राइवेट में दोस्तों क्लिनिकल प्रैक्टिस में इश्यूज़ रहते हैं और फीस भी वहाँ पे ज़्यादा रहती है, तो आपको वन मंथ की अच्छे से स्टडी करनी होती है और उस बेसिस पे आप अपनी फैमिली को इकोनॉमिकली थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग भी कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि आप उनके जो पैसे हैं वो आप उनको बचा सकते हैं, वो आप अपनी एक महीने की जो मेहनत करेंगे, स्टडी करेंगे उस बेसिस पे। तो दोस्तों इसमें अगर जनरल कैटेगरी की बात करें तो आपके 74 टू 76 आपके स्कोर होना चाहिए, इससे प्लस ही आपका स्कोर होगा, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको लास्ट ईयर की बताई 83 आप जो फर्स्ट रैंक थी तो उन स्टूडेंट को कौन सी कॉलेज अलॉट हुई थी। तो इसी बेसिस पे दोस्तों आपके 74 टू 76 प्लस मार्क्स होने चाहिए जनरल कैटेगरी में। ओबीसी ईडब्ल्यूएस में आपके 72 प्लस मार्क्स होने चाहिए और एससी कैटेगरी में 67 से 70 प्लस मार्क्स होंगे और एसटी में आपके 66 से 68 प्लस मार्क्स। ये आपके जो मार्क्स हैं, अगर आप इन स्कोर को गेन कर लेते हो तो दोस्तों आपको गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है। अब जो प्राइवेट कॉलेज है दोस्तों, चाहे मैनेजमेंट कोटा की हो या काउंसलिंग माध्यम से फिल होने वाली जो भी कॉलेज है, उनमें आपके अगर 50 प्लस मार्क्स हैं तो आप उनमें एडमिशन ले सकते हैं। अगर 50 प्लस से नीचे मार्क्स है दोस्तों तो उनके लिए जो आईएनसी का रूल है वो आपका हेमवती नंदन बहुगुणा जो यूनिवर्सिटी है तो वो फॉलो कर रहे हैं। तो अगर 50 से नीचे अगर आपके मार्क्स रहेंगे तो आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ही पूरा नहीं कर पाएंगे। तो इस वजह से आपको ना तो प्राइवेट में एडमिशन मिलेगा ना ही गवर्नमेंट में एडमिशन मिलेगा। तो आपको 50 प्लस स्कोर करना ही होगा, ये आपका क्वालिफाइंग स्कोर रहेगा। और अगर आप अच्छा स्कोर करेंगे तो दोस्तों आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगी, और अगर आप अच्छा स्कोर नहीं करेंगे, 50 प्लस स्कोर करेंगे तो आपको प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन मिलेगा, जो प्राइवेट कॉलेज में फ़ीस काफ़ी ज़्यादा रहती है। अब दोस्तों इन्होंने अपने प्रोस्पेक्ट में भी दे रखा है कि आईएनसी के द्वारा जो मानक तैयार किए गए हैं उन्हीं के बेसिस पे ही आपका एडमिशन होने वाला है।
तो अगर आप इनके प्रोस्पेक्ट में देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको बिल्कुल क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया गया है BSc Nursing पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए भारतीय नर्सिंग परिषद आईएनसी इंडियन नर्सिंग काउंसिल द्वारा निर्धारित मानक मान्य होंगे। तो जो आईएनसी के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसको रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी आपको वीडियो प्रोवाइड करवा रखा है कि उनके जो मानक थे उनके द्वारा क्या रूल्स निर्धारित किए गए थे। उनके द्वारा जो रूल्स था दोस्तों उनमें यह था कि आपको 50% स्कोर है वो लाना ही होगा। अगर आप एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं तो वो क्वालिफाइंग स्कोर आपको करना ही होगा। अगर आप उससे नीचे स्कोर करते हैं तो आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा नहीं कर पाएंगे। दोस्तों जो 50% की वजह से ही दोस्तों पंजाब में जो एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था तो काफ़ी सारे स्टूडेंट 50% स्कोर ही गेन नहीं किया था, तो इस वजह से वहाँ पे अभी फ़िलहाल दोबारा एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवाया जा रहा है। तो ये आपके माइंड में रहना चाहिए कि आपको 50 प्लस मार्क्स ही लाना है तो आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा कर पाएंगे, अदरवाइज़ आपको एडमिशन है वो ना प्राइवेट मिलेगा ना ही गवर्नमेंट में मिलेगा, क्योंकि इन्होंने दोस्तों क्लियर मेंशन कर रखा और आईएनसी में अपने जो दिशा निर्देश जारी किए थे उनमें क्लियरली बता रखा है। तो दोस्तों ये आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ थी, इतना स्कोर आपको करना होगा। और कोई डाउट है मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या मुझे इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। और दोस्तों जो मैंने स्टडी मटेरियल आपको फॉलो करने के लिए बोला वह 100% आप अभी से ही फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि लास्ट टाइम में अगर आप उनको फॉलो करना स्टार्ट करेंगे तो आपके पास में टाइम बहुत कम रहेगा और आप सिलेबस भी कवर नहीं कर पाएंगे। तो आपको अभी से ही अपना शेड्यूल बना लेना है और उसी शेड्यूल को फॉलो करना है हर रोज़। अगर आप 1 मंथ तक उस शेड्यूल को फॉलो कर लेते हैं तो दोस्तों आप गवर्नमेंट में अपना जो सीट है वो कंफर्म कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इसी तरह की अदर इन्फॉर्मेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।